अगर आप भी दिल्ली की बसों में ट्रावल करते हैं तो आज की इस खबर को जरा ध्यान से देखेगा या आपके परिवार का कोई भी व्यक्ती दिल्ली की बसों में ट्रावल करता है तो आज ये खबर आप लोगों के लिए बहुत जादा महत्पूर्ण हैं जिस बस में आप लोग सफर करते हैं कि आप जानते हैं कि उस बस में गुंडे बदमाश भी आपके साथ सफर करते हैं और शायद ये आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है अब आखर ये पूरा मामला क्या है आज किस खबर में बताएंगे आपको नमस्कार मेरे नाम है आफरीन खान और आप लोगों का स्वागत तेस्तरार में दिल्ली के बसे कितनी जादा सुरक्षित हैं इसकी एक और वीडियो लेकर मैं आप लोगों के सामने आ गई हूँ इस video में दावा किया जा रहा है कि दिली की जो बसे हैं उनमें एक ऐसा शक्स ट्रैवल कर रहा है जिसके पास एक बड़ा सा चाकू है और हो सकता है कि वो इस चाकू से आप पर भी हमला कर सके अब आकिर ये पूरा मामला क्या है वीडियो में क्या कुछ कहा जा रहे है आप एक बार इस पर एक नजर डाले ये टिकट निली इसने पास बताया लेकि इस पर कोई पास नहीं निकला है ये चाकू कह रहा है ये पास अंदर देना कितना खतरनाक चाकू है देखो आज तक भी देवा मैंना ऐसा चाहिए देखो ये पकड़ लिया गया है वसके इंदर कपड़े में पेटा हुआ था देख ये पकड़ा गया है और ये पिचासी की तेरा है ऐसे लोगों से बचके रहे किसी को भी मार सकते हैं है ये ये मारसल साब और कंडेक्ट साब की सराना करनी पड़ेगी जिनोंने इसे पकड़ा है बड़ी बादूरी से लड़ते हुए देखिए पहले दमकी तेरा था ये गल ये पकड़ा गया है पुचासी की तेरा ये में करमपूरा पर अब साब ने एक ये जेव कतरा पकड़ा ये चाकू दिखा रहा था देखो ये पबलिक में चाकू दिखा रहा था इतना बड़ा चाकू और देखो किस तरह से से पकड़ा गया है देखिए ये ये मारसल जी की किष्टी और कंडेक्टर जी कि बड़ी साराना करनी पड़ेगी जिन्होंने पकड़ासे यह आई कि देखी यह है और मारने की किका देरा था यह पुंड़ा यह पखड़ लिया गया है यह देखो जीए इससे साफदान रहना भाई और बस में चड़ते ही कहने लगा पास है और पास मांगा गया तो पास नहीं बता रहा है चक्कु दिखा रहा है यह जो इसन से फंसरा पास है जो पर में अंगे आंगे बागके पकड़ा प्लिज देख लो यह थे पुब्लिक गवाय बोलो थे इनके सामने की बात है इस अब देख रहे हैं यह जब बटि यह कंडिए तो टुर्ट इले अब आप लोग कॉमेंट करके बताये कि क्या वाकई में दिल्ली की बसों में ट्रावल करना सुरक्षित रहे गया है क्या इसके लिए कोई ऐसा तरीका यहां पर देखना चाहिए कि ऐसे लोग बसों में ना ट्रावल कर पाए अब आखिर आपकी क्या राय है कॉमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि आप जानते हैं कि आपकी राय हमारे ले बहुत जादा महत्पूर्ण है आज के लिए इतना ही मुझे दीजे इजाज़त और आप लोग देखते रहें तेस्ता रार